नमस्कार, मेरा नाम अमरनाथ सिन्हा है और आज हम लोग Abacus के बारे में डिस्कस करेंगे। एंशियंट टाइम के बारे में चर्चा करने पर अक्सर हमारे दिमाग में यह सवाल आता है कि एंशियंट टाइम के इंसान कैलकुलेशन कैसे किया करते थे, क्योंकि तब उनके पास ना तो कंप्यूटर था और ना ही कैलकुलेटर। तो फिर उस वक्त के इंसान कैलकुलेशन कैसे करते थे? वैज्ञानिकों का ऐसा मानना है कि एंशियंट टाइम के इंसान पत्थरों, हड्डियों और उंगलियों का इस्तेमाल करके कैलकुलेशन किया करते थे। लेकिन पत्थरों, हड्डियों और उंगलियों का इस्तेमाल करके बड़ी संख्याओं का कैलकुलेशन करना संभव नहीं था। अगर हमसे ही कोई कहे कि आप पत्थर का इस्तेमाल करके टू प्लस टू का कैलकुलेशन करिए तो यह करना हमारे लिए पॉसिबल है। लेकिन अगर कोई हमसे ऐसा कहे कि आप पत्थर का इस्तेमाल करके टू प्लस टू नहीं, वन थाउजेंड प्लस वन थाउजेंड का कैलकुलेशन करिए, तो यह करना हमारे लिए कठिन होगा। इसीलिए इंसानों ने समय के साथ कठिन और बड़ी संख्याओं का कैलकुलेशन करने के लिए विभिन्न प्रकार के डिवाइस का आविष्कार किया। आइए अब हम आज के टॉपिक के बारे में चर्चा करते हैं। Abacus is the first calculating device of the world. Abacus दुनिया का पहला कैलकुलेटिंग डिवाइस था, यानी Abacus दुनिया का पहला कैलकुलेटर था। जब इंसान बड़ी संख्याओं का कैलकुलेशन पत्थरों, हड्डियों और उंगलियों के मदद से नहीं कर पाता था, तो उन्होंने सबसे पहले Abacus नाम के उपकरण का आविष्कार किया था। अपने स्क्रीन पर आप अभी Abacus का एक तस्वीर देख सकते हैं। Abacus का निर्माण रॉड्स के फ्रेम के रूप में किया जाता था, जिनमें हर एक रॉड में बहुत सारे बीड्स लगाए जाते थे और हर एक बीड का वैल्यू वन होता था। आप देख सकते हैं कि आपके स्क्रीन पर जो तस्वीर मौजूद है उसमें हर एक रॉड पर अलग-अलग कलर का बीड लगा हुआ है। पहले रॉड में ऊपर से पहले रॉड में ब्लू कलर का बीड लगा हुआ है, दूसरे रॉड में रेड कलर का बीड लगा हुआ है, तीसरे रॉड में ऑरेंज कलर का बीड लगा हुआ है और ऐसे ही हर एक रॉड में अलग-अलग का अलग-अलग कलर का बीड लगाया हुआ है।
याद रखने वाली बात यह है कि हर एक बीड का वैल्यू हमेशा वन माना जाता है। Abacus was developed by Chinese people in second century before Christ. Abacus का आविष्कार चीन के लोगों के द्वारा सेकेंड सेंचुरी बिफोर क्राइस्ट यानी आज से 2200 साल पूर्व किया गया था। It was used for doing basic calculation such as addition, subtraction, multiplication and division. इसका इस्तेमाल बेसिक कैलकुलेशन जैसे कि एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न को करने के लिए ही किया जाता था। जब कभी भी बड़ी संख्याओं का बेसिक कैलकुलेशन, बड़ी संख्याओं का एडिशन या सब्सट्रैक्शन करने का आवश्यकता रहता था तो इंसान Abacus का इस्तेमाल किया करते थे। It was initially used by merchants in China. जब आज से 2200 साल पहले चाइना में यानी चीन में Abacus का आविष्कार हुआ तो इसका इस्तेमाल सबसे पहले चीन के मर्चेंट्स ने किया, यानी चीन के व्यवसायियों ने किया। हम जानते हैं कि कैलकुलेशन का काम सबसे ज़्यादा बिजनेसमैन्स को करना पड़ता है, इसीलिए जब इसका आविष्कार चीन में किया गया था तो सबसे पहले इसका इस्तेमाल वहाँ के बिजनेसमैन्स ने किया था। The word abacus is derived from Greek word abax which means flat surface. Abacus जो वर्ड है, यह वर्ड एक्चुअली में एक ग्रीक वर्ड से निकला हुआ है जो कि अबैक्स है, और अबैक्स का मीनिंग फ्लैट सरफेस होता है। But it is known as suanpan in Chinese languages. लेकिन आज से 2200 साल पहले जब चीन में इसका आविष्कार हुआ था तब वहाँ के लोग इसको Abacus कहकर नहीं पुकारते थे, वहाँ के लोग इसको सुआनपान कहते थे। Yes, suanpan. Today it is also known as counting frame. लेकिन आजकल इसको काउंटिंग फ्रेम भी कहा जाता है, इसको Abacus भी कहा जाता है और काउंटिंग फ्रेम भी कहा जाता है। काउंटिंग फ्रेम इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके द्वारा हम लोग काउंटिंग कर सकते हैं। आपके ग्राफिक्स, आपके मोबाइल स्क्रीन पर अभी एक इमेज आपको दिख रहा होगा। इस स्लेट का इस्तेमाल हम लोगों ने बचपन में किया था, जिसमें स्लेट के साथ एक Abacus अटैच रहता था।
आप लोगों ने भी शायद इस प्रकार के स्लेट का इस्तेमाल अपने जूनियर क्लासेस में, अर्ली क्लासेस में किया होगा। आज हम लोगों ने Abacus के बारे में डिस्कस किया। अगर आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी प्रकार से कंप्यूटर से रिलेटेड अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।